नमस्कार दोस्तों, SAN KITCHEN में आप सभी का स्वागत है। तो देखने में लग रही है ना एकदम टेस्टी स्पॉन्जी केक। जब आप इसे अपने घर में बनाएँगे तो ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। और ये देखने में लग रही है ना जालीदार स्पॉन्जी, और खाने में उतना ही टेस्टी है। केक बनाने के लिए मैं सबसे पहले ओरियो बिस्कुट को मैं ले ली हूँ। ओरियो बिस्कुट से केक आप बनाएँगे तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। और मैं सारे ओरियो को इसे पैकेट से निकाल लेती हूँ। ऐसे छोटे-छोटे टुकड़ों में मैं इसे तोड़ लूँगी। आप इसे एक बार अपने घर में ज़रूर ट्राई करें तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। मैं सारे ओरियो को इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में मैं तोड़ लेती हूँ। आप चाहे तो इसमें चॉकलेट भी डाल सकते हैं, पर मैं यहाँ सिर्फ ओरियो बिस्कुट से केक को बनाऊँगी और ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। जब आप इसे खाएँगे तो लगेगी कि चॉकलेट वाली केक है और खाने में उतना ही टेस्टी लगेगी। मैं सारे ओरियो को इसे तोड़ ली हूँ। आप चाहे तो इसका क्रीम निकाल कर केक को सजा सकते हैं, पर मैं इसी में सारे बिस्कुट और क्रीम को मिक्सर में डालकर मैं इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। मैं सारे बिस्कुट को मिक्सर में डाल देती हूँ। ऐसे मैं बिस्किट को मैं मिक्सर में डाल दी हूँ। अब मैं इसमें एक से डेढ़ कप दूध को डाल देती हूँ। दूध को डाल के मैं इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। मैं इसे अच्छे से ग्राइंड कर ली हूँ। अब इसी में मैं इनो को डाल देती हूँ। मैं थोड़ा सा इनो को डाल के इसे एक बार और इसे मिला लेती हूँ। अब मैं एक बर्तन को ले ली हूँ। आप चाहे तो केक का बर्तन ले या कोई भी कटोरा या टिफ़िन हो, उसमें आप घी पूरे अच्छे तरह से लगा ले बर्तन में और ये बेटर जो है इसमें अच्छे से आप डाल दें। मैं बेटर को, सारे बेटर को डाल दी हूँ। ऐसे थोड़ा सा मैं थपथपा देती हूँ कि ये अच्छे से सारे बेटर जो है ये सेट हो जाए। अब मैं कुकर में नमक को डाल दी हूँ। नमक को मैं अच्छे से इसे गर्म कर ली हूँ। इसमें मैं टिफ़िन को डाल देती हूँ। इसे 20 से 25 मिनट तक मैं इसे सीटी निकाल के इसे पका लेती हूँ। तो हमारा टेस्टी केक बनकर तैयार है। आप इसे खाइए और एंजॉय कीजिए। मैं केक को अच्छे से इसे काट लेती हूँ। आप देख सकते हैं कि ये कितना केक स्पॉन्जी बनकर तैयार हुआ है। ये जालीदार देखने में लग रहा है और खाने में भी उतना ही स्वादिष्ट है। तो मिलती हूँ आप सभी से कल नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद और अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।